एएफएमसी पुणे, आपने नाम जरूर सुना होगा, इंडिया का टॉप medical college, जहां हर एक स्टूडेंट का सपना होता है MBBS करने का, क्योंकि इसमें MBBS करने के बाद में आपको आर्मी में सेवा करने का मौका मिलेगा, आपको उन जवान्स की सेवा करने का मौका मिलेगा जो देश की सेवा करते हैं। इसमें सेवा के दौरान आपको तनख्वाह तो मिलती ही मिलती है, उसके साथ साथ गाड़ी, बंगलो, जो अदर फैसिलिटीज हैं, नौकर चाकर, वो सारे यहाँ पर आपको मिलते हैं। यानी कि एएफएमसी से MBBS करने के बाद आपका एक स्टैंडर्ड ही चेंज हो जाता है। MBBS के दौरान भी बहुत सारी फैसिलिटी मिलती है स्टूडेंट को। वहां फिजिकली फिट रहने के लिए सुबह पीटी वगैरह, योगा, इसके बाद में व्यायाम, ड्रिल वगैरह करवाई जाती है, जिससे वो फिजिकल फिट हो सके। और ट्रेनिंग के दौरान यानी MBBS के दौरान उसको अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं, जैसे कि वॉशिंग अलाउंस हो गया, बुक्स वगैरह का अलाउंस हो गया, हेयर कटिंग अलाउंस हो गया, ड्रेसेज अलाउंस हो गया, तो काफी सारे अलाउंस मिलते हैं। और जब आप घर आते हैं तो एसी थ्री टायर का रेलवे का वारंट मिलता है दो बार साल में। यानी कि जिस प्रकार से इंडिया में government medical college की fees बढ़ रही है, हॉस्टल fees बढ़ रही है, मेस का खर्चा बढ़ रहा है, स्टूडेंट का अनाप शनाप इसमें खर्चा हो रहा है, वहां आपको इस कॉलेज से MBBS करने पर राहत की सांस मिलेगी। यानी कि आपका बिल्कुल पैसा खर्च नहीं होगा, आपको इसके एवज में अलाउंस और मिलेगा। और उसके बाद में जब आप MBBS कंप्लीट कर लेते हैं, इंटर्नशिप कंप्लीट कर लेते हैं, तो आपके सामने एक वो मोड़ खड़ा नहीं होगा कि अभी मेरे को क्या करना है, अभी मेरे को स्टेट में एमओ ज्वाइन करना है या फिर मेरे को पीजी करना है या मैं ESIC ज्वाइन करूं या रेलवे ज्वाइन करूं, कहां एमओ ज्वाइन करूं, वो सिचुएशन बिल्कुल नहीं रहेगी। आपको आर्मी में ही Service दी जाएगी एज ए medical ऑफिसर, और उसमें साथ साथ आपका प्रमोशन होता जाएगा। और चार साल बाद आप वहां से भी पीजी कर सकते हैं। पीजी के दौरान आपको स्टडी लीव वगैरह मिलेगी, तो सारी फैसिलिटी ही फैसिलिटी है। मैं आपको इसमें ये प्रोसेस बताऊंगा कि एएफएमसी में आप admission कैसे ले सकते हैं, इनमें इसकी क्या कंडीशन है। तो एएफएमसी ने 2023 के लिए अपना इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी कर दिया है, तो एक बार हम इंफॉर्मेशन बुलेटिन देखेंगे, इसकी प्रीवियस ईयर की कट ऑफ देखेंगे और इसका सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे कि किस प्रकार से इसमें सिलेक्शन होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन ब्राउचर देख लेते हैं। तो इसकी वेबसाइट पर आप विजिट करें, करेंगे A F M C dot nic dot in, तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको एडमिशंस का टैब मिलेगा, होम अबाउट एएफएमसी के बाद एडमिशंस का टैब मिलेगा। इस पर आप ड्रॉप डाउन करेंगे, ड्रॉप डाउन करेंगे तो MBBS का ऑप्शन मिलेगा और उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा, MBBS admission लिखा हुआ। इसमें सबसे पहले हम इंफॉर्मेशन ब्राउचर 2023 के लिए जो जारी हुआ है एएफएमसी का, उसके बारे में यहाँ पर जान लेते हैं। तो इस प्रकार आप ये इंफॉर्मेशन ब्राउचर डाउनलोड कर लें, उसको अच्छी तरह पढ़ लें। मैं आपको इसमें कुछ पॉइंट्स बता देता हूं तो आपको आसानी से समझ में आएंगे। इसमें पहला पॉइंट ये है कि जो एएफएमसी है पुणे में स्थित है और इसमें जो MBBS के लिए पहला बैच स्टार्ट हुआ था 4 अगस्त उन्नीस से स्टार्ट हुआ था, यानी कि 1962 से इसमें MBBS के कोर्सेज चल रहे हैं। इसमें ग्रेजुएट कोर्सेज भी चल रहे हैं, यानी कि यूजी के course भी चल रहे हैं, पीजी के course भी इसमें चल रहे हैं। यहाँ पर ये AFMC Pune Maharashtra university of health sciences Nashik द्वारा एफिलिएटेड है और एनएमसी द्वारा रिकॉग्नाइज है। इसके बाद बाकी medical कॉलेजों की तरह ही करिकुलम इसमें सेम रहता है course का, और वो course साढ़े चार साल का प्लस एक साल की इंटर्नशिप होती है, जो एनएमसी की नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग ही इसमें course होता है। इसमें कुछ हम जनरल बातें देख लेते हैं। तो इसमें एज का अगर हम देखते हैं तो इसमें एज 24 इयर्स यानी 17 इयर्स मिनिमम एज होनी चाहिए और 24 इयर्स मैक्सिमम एज होना चाहिए, यानी कि स्टूडेंट का जो बर्थडे है वो फर्स्ट जनवरी 2000 से लेकर के 31 दिसंबर 2006 के बीच का होना चाहिए। तो इसमें जो जे के कैंडिडेट हैं, लद्दाख के कैंडिडेट हैं, वो कैंडिडेट भी इसमें एलिजिबल हैं। अब इसके अंदर अगर हम एकेडमिक क्वालिफिकेशन का देखें तो इसमें देखो चार सब्जेक्ट्स English, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में 60 परसेंट एग्रीगेट होना चाहिए, यानी कि इन चारों सब्जेक्ट का टोटल 60 परसेंट होना चाहिए। लेकिन English और जो अन्य सब्जेक्ट हैं उसमें इंडिविजुअली 50 परसेंट होना चाहिए। जैसे English में भी 50 परसेंट से ऊपर होना चाहिए, फिजिक्स में भी 50 परसेंट से ऊपर होना चाहिए, केमिस्ट्री में भी 50 परसेंट से ऊपर होना चाहिए, बायोलॉजी में भी 50 परसेंट से ऊपर होना चाहिए और एग्रीगेट इसमें 60 परसेंट होना चाहिए इन चारों सब्जेक्ट का। इसमें जो कंडीशन रखी गई है क्वालिफाइंग Exam MBBS के लिए टेन प्लस टू है। अगर कोई स्टूडेंट बीएससी से भी है तो वो उसमें जो ये दो इयर्स की आपकी स्टडी है इलेवंथ और ट्वेल्थ की, वो साइंस स्ट्रीम से होनी चाहिए, यानी कि इसमें पीसीबी सब्जेक्ट होना चाहिए और साथ में English सब्जेक्ट भी होना चाहिए। ट्वेल्व इयर्स की जो स्टडी है वो कंटिन्यू हुई होनी चाहिए। तो ये है इसमें एकेडमिक क्वालिफिकेशन। इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, जिन्होंने domestic science, domestic arithmetic, lower math रहा हो, ये सब्जेक्ट रहे हो जिनके, तो वो कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल नहीं है टेन प्लस टू लेवल में अगर इनके ये सब्जेक्ट रहे हो इसमें। इसके बाद में अगर किसी ने, इसमें एक कंडीशन ये है कि जो आप ट्वेल्थ क्लास पास कर रहे हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और English सब्जेक्ट्स के पास साथ में, वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर होना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि आपके जो ये कंडीशन है, जो परसेंटेज है वो तो सही है, लेकिन आपने दो तीन अटेम्प्ट्स में किया है तो इसके लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कि ट्वेल्थ क्लास आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पास की हो, तो ये एकेडमिक इसमें एलिजिबिलिटी है इनकी। नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो 145 MBBS की सीट्स यहाँ available हैं, जिसमें 115 सीट्स बॉय कैंडिडेट के लिए हैं और 30 सीट्स गर्ल्स कैंडिडेट्स के लिए हैं। इसमें पाँच seat जो फ्रेंड फ्रेंडली कंट्री है उनके लिए रखी गई हैं और ये स्पॉन्सर्ड की जाती हैं ministry of external affairs and ministry of defence के द्वारा स्पॉन्सर्ड की जाती हैं ये पाँच सीटें, और ये अब्रोड के लिए कैंडिडेट, अब्रोड कैंडिडेट के लिए हैं। इसमें ten seat S C S T candidate के लिए भी रिजर्व हैं। तो अगर इंडियन स्टूडेंट के लिए माने तो इसमें 145 सीट्स हैं।
अब इसमें एग्जाम के लिए क्या होता है कि इसमें एग्जाम के लिए 80 मार्क्स का एग्जाम एएफएमसी खुद कंडक्ट करवाता है। इसमें जो आपका नीट का स्कोर है वो भी इंक्लूड होता है और इसमें 80 मार्क्स का एग्जाम एएफएमसी द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है, जिसे टोलेर टेस्ट कहा जाता है। इस टेस्ट में इंग्लिश लैंग्वेज आएगा, कंप्रीहेंशन, लॉजिक एंड रीजनिंग आता है। इसमें एक अलग से साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट होता है जिसमें सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहिए आपको, वो सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए ही होता है और साथ में इसमें इंटरव्यू भी होता है और medical भी होता है। अब इसमें जो टोलेर टेस्ट होता है वो टोलेर टेस्ट वो 40 एमसीक्यूज आते हैं। इसमें एएफएमसी पुणे द्वारा ये कंडक्ट करवाया जाता है। 40 एमसीक्यूज आते हैं, एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, तो टोटल 80 मार्क्स का होता है और ये एएफएमसी पुणे में टेस्ट होता है। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, 0.5 मार्क्स इसमें नेगेटिव मार्किंग है अगर आप गलत आंसर देते हैं तो। और ये 40 क्वेश्चन आपको 30 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा इसके लिए सॉल्व करने के लिए। तो ये जो टेस्ट होता है टोलेर टेस्ट 80 मार्क्स का टोलेर टेस्ट होता है, इसमें 50 मार्क्स का इंटरव्यू होता है। अब जो टोलेर टेस्ट होगा वो 80 मार्क्स का होगा, इसको 4 से डिवाइड किया जाएगा। और जो टेस्ट होता है नीट का आपका, उसको भी 4 से डिवाइड किया जाता है। मैं आपको यहां पर इसकी मेरिट कैसे बनेगी ये समझा देता हूं। मान लो किसी कैंडिडेट्स की, मान लो किसी कैंडिडेट के मार्क्स हैं इसमें, यहां पर मैं आपको समझा देता हूं। नीट का पेपर है 720 का, अगर किसी कैंडिडेट के 600 मार्क्स लाया है वो 720 में अगर कोई कैंडिडेट 600 मार्क्स लाया है तो एएफएमसी की मेरिट के लिए यहां पर इसको 4 से डिवाइड किया जाएगा, यानी कि 150 मार्क्स आपका नीट स्कोर यहां पर लिया जाएगा। नीट स्कोर से 150 मार्क्स यहां लिया जाएगा। मैं सोचता हूं आप यहां समझ गए होंगे जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। यानी कि जो आपका नीट स्कोर है उसको 4 से डिवाइड करने के बाद में जो स्कोर बनता है उसको यहां पर कंसीडर किया जाएगा नीट स्कोर में। अब जो 80 मार्क्स का टोलेर टेस्ट होता है उसमें मान लो किसी स्टूडेंट ने 60 मार्क्स गेन किए हैं तो इसको 4 से डिवाइड कर दिया जाता है। तो ये 4 से अगर डिवाइड करेंगे तो 15 मार्क्स आपके टोलेर टेस्ट के हो गए। तो 150 आपका ये स्कोर हो गया और 15 मार्क्स टोलेर टेस्ट के हो गए, तो ये हो गया टोटल 155 मार्क्स। अब ये 155 मार्क्स कंसीडर किए जाएंगे। कितने में किए जाएंगे? 720 का आपका पेपर है प्लस 80 का आपका वो पेपर हो गया, टोटल 800 का पेपर हो गया। 4 से इसको डिवाइड किया गया है तो ये 200 मार्क्स, यानी कि आपके 155 मार्क्स किसमें से आउट ऑफ 200 मार्क्स में से 200 मार्क्स में आपके जो मार्क्स आ गए वो 55 मार्क्स कंसीडर होंगे। इस पर मेरिट तैयार की जाएगी और ये जो स्कोर है इसमें 50 परसेंट इंटरव्यू के मार्क्स जोड़ के फिर लिस्ट तैयार की जाएगी, यानी कि 50 परसेंट इंटरव्यू के मार्क्स इसमें कंसीडर होंगे, उसके बाद में मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। ये जो 50 परसेंट के इंटरव्यू के मार्क्स होंगे उसमें जो आपके इंटरव्यू लिए जाएँगे उसमें जनरल अवेयरनेस और नॉलेज हो गया, आपके इंटरेस्ट क्या हैं, हॉबीज क्या हैं, ये एक जज के पैनल द्वारा ये इंटरव्यू लिया जाएगा। इसमें जो आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के ऑफिसर्स रहते हैं उनके द्वारा ये इंटरव्यू लिया जाता है और इसमें जो आपका ये फाइनल स्कोर होगा रिटर्न का, जो मैंने आपको बताया 155 का जो एग्जांपल के तौर पर बताया, ये रिटर्न स्कोर हो गया आपका, और 50 परसेंट इंटरव्यू का जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग मेरिट तैयार की जाएगी। जो आपका साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट होता है उसके कोई मार्क्स यहाँ नहीं जुड़ते हैं, वो सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए ही होता है। तो इसके अकॉर्डिंग आपकी मेरिट तैयार की जाएगी। जो उसमें इंटरव्यू के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो नॉर्मली से ही क्वेश्चन होते हैं, इसमें इतना ज्यादा बड़ा कुछ नहीं होता। आपकी हॉबीज वगैरह पूछी जाती हैं, आप किस स्टेट के रहने वाले हैं तो उस स्टेट के बारे में आपसे पूछा जाता है, तो इस प्रकार का इंटरव्यू लिया जाता है वहां पर। इसमें जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होते हैं 1880 बॉयज कैंडिडेट होते हैं अप्रोक्स और 390 अप्रोक्स गर्ल्स कैंडिडेट होते हैं। तो ये इस प्रकार से सॉर्ट आउट किए जाते हैं, एक कट ऑफ निकाली जाती है, वो मैं आपको आगे समझा देता हूं कैसे कैसे इसका प्रोसीजर होता है। तो आप टोले टेस्ट के बारे में समझ गए होंगे और जो मेरिट बनाई जाती है इस रिटर्न टेस्ट में, जिसमें टोले टेस्ट का वेटेज होता है और आपके नीट स्कोर का वेटेज होता है प्लस इंटरव्यू का वेटेज होता है, उसके अकॉर्डिंग मेरिट तैयार की जाती है। तो ये तो होगी टेस्ट की बातें। अब मैं आपको आगे बताता हूं कि इसमें टेस्ट के बाद में एक फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार कर दी जाएगी और ये दो लिस्टें तैयार होती हैं, एक सिलेक्टेड कैंडिडेट की होती है और एक इसी पर वेटिंग लिस्ट की लिस्ट भी तैयार होती है। अगर सिलेक्टेड कैंडिडेट में कुछ स्टूडेंट ज्वाइन नहीं करते हैं तो वेटिंग लिस्ट से वो कैंडिडेट ले लिए जाते हैं। अब इसमें जो नीट का यूजी स्कोर तो है ही, उसके साथ साथ जो एनसीसी स्पोर्ट्स के सर्टिफिकेट्स हैं ये आपको इंटरव्यू में कंसीडर किए जाते हैं, क्योंकि इंटरव्यू में ये सारा देखा जाता है, ओरिजिनल आपके सर्टिफिकेट्स वगैरह यहाँ स्क्रूटनी होंगे, यहाँ पर स्क्रूटनी होते हैं। अब इसमें Service बॉन्ड भी है और Service बॉन्ड 65 लाख का है, यानी कि आपका admission हो गया एएफएमसी पुणे में, उसके अगर सात दिन तक आप इस कॉलेज को छोड़ते हैं तो कोई आपसे Service बॉन्ड नहीं लिया जाएगा, बॉन्ड नहीं लिया जाएगा। अगर सात दिन के बाद, ये डिसकंटिन्यू बॉन्ड भी मानो आप इसको और Service बॉन्ड भी मानो, अगर सात दिन के बाद आप छोड़ते हैं, इस कॉलेज को छोड़ते हैं admission के सात दिन के बाद, तो आपको 65 लाख की पेनल्टी बॉन्ड डिपॉजिट करना होगा। ये आपको admission के टाइम पर ही ये बॉन्ड एग्रीमेंट साइन करना होगा और सिग्नेचर करने के बाद में अगर admission के सात दिन बाद छोड़ते हैं तो ये पे करना पड़ेगा। अगर कोई स्टूडेंट medical बोर्ड आउट हो जाता है, बोर्ड के दौरान उनको कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको बोर्ड आउट किया जाता है, तो पर वीक की twenty eight thousand one 366 का जो खर्चा आता है वो उसको पे करना पड़ता है बाद में अगर उसको Service से रिमूव किया जाता है तो। इसमें S C S T candidates के लिए मैंने बताया टेन seat रिजर्व है 145 सीट्स में तो सी और पाँच सीट्स हैं वो आउट यानी कि आउट कंट्री अबोर्ड कैंडिडेट के लिए हैं इसमें। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी होती है वहाँ। जब आपको एएफएमसी पुणे बुलाया जाता है, आपका टॉयलेट टेस्ट लिया जाता है, वहाँ डॉक्यूमेंट्स स्क्रूटनी होता है, डॉक्यूमेंट्स स्क्रूटनी के बाद medical होता है और उसके बाद में आपको ये टेस्ट के बाद में मेरिट निकाली जाती है। हॉस्टल फैसिलिटी बहुत ही अच्छी है यहाँ पर। सबसे ध्यान देने वाली बात आगे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, जहाँ इंडिया में medical कॉलेजेस में इतना सारा खर्चा होता है, स्टूडेंट को इतना सारा खर्चा वहन करना पड़ता है, वहाँ इस एएफएमसी में आपको पैसा मिलेगा। वहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटी तो मिलेगी मिलेगी, अच्छा हॉस्टल का इन्वायरमेंट है, अच्छा मेस का इन्वायरमेंट है, आपको डिसिप्लिन के साथ वहाँ सब कुछ करना होता है। जब आप घर आएँगे MBBS के दौरान आपको एसी थ्री टायर का दो बार आपको होम से इंस्टीट्यूट के लिए आपको जर्नी का वारंट मिलेगा रेलवे का। इसके बाद एसी टू टायर मिलेगा जब आप Service में रहेंगे। इसके बाद बुक और इक्विपमेंट के लिए आपको अलाउंस मिलेगा फोर थाउज़ेंड पर medical कैडेट को, ये एक साल के लिए मिलेगा चार हज़ार रुपए बुक्स वगैरह खरीदने के लिए। स्टेशनरी अलाउंस मिलेगा one thousand one hundred twenty rupees यानी one forty per month. Uniform allowance भी मिलता है यहाँ six thousand rupees पर medical कैडेट को मिलेगा यहाँ फ़र्स्ट ईयर, और फिर second ईयर में 1250 यानी हर एक ईयर में इतना मिलेगा। हेयर कटिंग के लिए पर मंथ आपको मिलेगा 140 रुपीज। वॉशिंग अलाउंस के लिए 560 रुपीज पर मंथ यानी कि 210 ब्रेक हर एक ब्रेक में मिलेगा, वॉशिंग अलाउंस मिलेगा ये। यहाँ पर एक ग्रुप medical जो आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस द्वारा ये ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी चलाई जाती है, सेवन थाउज़ेंड टू हंड्रेड रुपीज यहाँ डिपॉजिट होते हैं, नॉन रिफंडेबल होते हैं। अगर किसी की कैजुअलिटी हो जाती है, डेथ हो जाती है तो 15 लाख रुपए मिलेंगे। अगर 100% डिसेबिलिटी हो जाते हैं यानी बोर्ड आउट हो जाते हैं तो सेवन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड मिलेंगे। अगर 20% डिसेबिलिटी है तो वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड यहाँ पर ये जो स्कीम है इंश्योरेंस की ये मिलेगी। ये हर एक कैंडिडेट के लिए कंपलसरी है। तो इसमें सबसे बड़ी खुशी की बात यह है, मैं तो ये मानता हूँ कि ऐसा अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट को मिलता ही नहीं है कि आपको पैसा भी मिले, MBBS भी करवाया जाए और बाद में Service भी दी जाए। अब हम आगे देखते हैं इसमें, ये मैंने आपको बताया है इसकी फैसिलिटीज के बारे में कि क्या-क्या अलाउंसेज मिलेगा MBBS के दौरान। अब इसमें जो वैकेशन रहेगा यानी कि आपको MBBS के दौरान दो बार छुट्टी मिलेगी, एक तो मई जून में दो तीन वीक के लिए मिलेगी और एक विंटर सेशन में, समर सेशन में मई जून में मिलेगी, विंटर सेशन में दिसंबर जनवरी में मिलेगी, अप्रोक्सीमेटली दो और तीन वीक के अकॉर्डिंग। अब हम देखें, आपको मैं एक चीज यहाँ और बता दूँ, एक चीज जो मेन बात है जो हमने यहाँ महसूस किया है, स्टूडेंट किसी भी medical college से, चाहे government से करे या private से करे, MBBS करने के बाद उसके पास एक आ, ये क्वेश्चन खड़ा हो जाता है कि मैं अब क्या करूँ, मैं एमओ ज्वाइन करूँ या फिर पीजी की तैयारी करूँ या कहीं और किसी डिपार्टमेंट में ज्वाइन करूँ। तो MBBS की इंटर्नशिप के बाद में जस्ट वो एक उस स्टेज पे खड़ा हो जाता है कि अभी मेरे को क्या करना है, फिर वो धीरे धीरे सेटल होता है। लेकिन आर्मी में ऐसा नहीं है। अगर आप इस एएफएमसी से MBBS करते हैं तो इसमें आपको एक एसएससी के तौर पर भी अपॉइंट किया जा सकता है और पीसी के तौर पर भी आपको अपॉइंट किया जाता है। एसएससी के तौर पर की मतलब आपको यहाँ आर्मी में सेवन इयर्स की Service देनी ही होगी, और अगर आपको पीसी यानी परमानेंट कमीशन पर अगर आपको अपॉइंट किया जाता है तो आपको सुपर नेशन तक आर्मी में Service देनी पड़ेगी। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सभी आ गए इसमें, तो वहाँ पर आपको Service देनी पड़ेगी। ये जो अपॉइंटमेंट होता है ये आपकी मेरिट के अकॉर्डिंग होता है कि आपकी जो MBBS के बाद में जो टेस्ट लगता है उसकी मेरिट क्या है, उसके अकॉर्डिंग ये अपॉइंटमेंट आपको दिया जाता है। अगर आप इसमें परमानेंट कमीशन पर हैं यानी कि चार या परमानेंट यानी सुपर नेशन तक आप इसमें आर्मी में Service करेंगे तो इसमें चार साल बाद आप इसमें पीजी के लिए नीट पीजी का Exam दे सकते हैं। और नीट पीजी का Exam देने के बाद अगर आप कहीं admission लेते हैं, आपका मेरिट में आता है पीजी में, तो आपको स्टडी लीव दिया जाएगा फुल पे के साथ में। तो ये कंडीशन है पीसी के लिए। एसएससी के लिए भी चार साल तक की कंडीशन है, आपको चार साल बाद ही नीट पीजी देने का मौका मिलता है इसमें। इसके बाद में एएफएमसी भी में 400 सीटें हैं पीजी के लिए, और इसमें जो आप डीएनबी वगैरह के course करते हैं उसमें भी सेम कंडीशन है। आप इंडिया से भी पीजी कर सकते हैं, अब्रॉड से करेंगे तो भी यही कंडीशन है इसमें। अब हम यहाँ एक बार पे स्केल देख लेते हैं। पे स्केल देखने से ही थोड़ा सा ऐसा अनुभव होता है कि इसमें स्टूडेंट की लाइफ है वो बिल्कुल सेटल है। ये आपको पे, बेसिक पे है, बेसिक पे के साथ और सारे बहुत से अलाउंसेज होते हैं, डीए होता है, और इन पे के अलावा भी आपको बंगलो मिलेगा, उसमें कार वगैरह कहीं आने जाने के लिए गाड़ी मिलेगी, इसमें आपको नौकर चाकर भी मिलते हैं, ये सारी की सारी आपको सुविधाएँ इसके अंदर मिलेंगी आपको। तो इसमें जो आप पहले MBBS कर रहे होंगे, एज ए कैडेट होंगे आप, और उसके बाद में लेफ्टिनेंट में अगर आपका प्रमोशन होता है तो उस दौरान आपको 56,100 बेसिक सैलरी दी जाएगी। इसके बाद आपकी इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाती है, ये तो इंटर्नशिप के दौरान हो गया, इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाती है तो एज ए कैप्टन आपको अपॉइंटमेंट किया जाएगा और उसमें 61,300 की सैलरी दी जाएगी। मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिकली बता देता हूँ कि यहाँ जैसे ही आपका MBBS कंप्लीट हो जाता है, एज ए कैप्टन आपको अपॉइंटमेंट किया जाता है, तो आपको वन ईयर की Service देनी पड़ेगी। आपको जो जम्मू कश्मीर लद्दाख एरिया में उस तरफ में एज ए कंपनी कमांडर भी देनी पड़ सकती है, वो रिमोट एरिया में भी Service देनी पड़ सकती है, यानी कि एक साल आपको एज ए कंपनी कमांडर की ड्यूटी भी दी जा सकती है, उसमें छह महीने अलग आपके रोल्स होंगे ड्यूटी के, छह महीने अलग रोल्स होंगे। तो इस प्रकार से आपको उसके बाद भी सिखाया जाता है इसमें। इसके बाद आप कैप्टन से मेजर में प्रमोशन हो जाएगा आपका फोर ईयर कैप्टन की Service होने के बाद में, और तब आपकी सैलरी रहेगी 69,400। मैं फिर से बता दूँ, ये बेसिक सैलरी है। बेसिक सैलरी के बाद जो डीए टीए वगैरह जो अलग से होते हैं उससे सैलरी काफी अच्छी बन जाती है। मेजर से लेफ्टिनेंट कर्नल अगर आप बनेंगे सेवन ईयर Service कंप्लीट के बाद तो one lakh twenty one thousand two hundred की बेसिक पे हो जाएगी। तो ये तो है Service का। अब बाई सिलेक्शन है, अगर कर्नल बनते हैं one lakh thirty thousand six hundred, brigadier बनते हैं one lakh thirty nine thousand six hundred, major general बनते हैं वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड और आगे का जो बाई सिलेक्शन है लेफ्टिनेंट जनरल का वो आपकी पे स्केल होती है अकॉर्डिंग टू मेजर जनरल और लेफ्टिनेंट जनरल के अकॉर्डिंग। तो ये इसमें फिर बाद में आपको एमएसपी भी दिया जाएगा, मिलिट्री Service पे भी मिलेगा इसमें, इसके बाद में एनपीए भी मिलेगा आपको, डीए भी मिलेगा वहाँ पर, और आपको 60 डे का ईएल मिलता है, यानी कि अर्न्ड लीव जिसको कहा जाता है वो 60 डेज का मिलता है, और एक कैजुअल लीव सीएल मिलता है 20 डेज का। इसमें जो ग्रुप इंश्योरेंस है 75 लाख का इसको आपको फायदा मिलेगा, और सीएसडी वगैरह कैंटीन फैसिलिटी वगैरह तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी इसमें। तो फैसिलिटी बहुत सारी मिलती है यहाँ पर। मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि four Service, four year Service आपका एज ए कैप्टन होगा, तब आप उसके बाद पीजी और डीएनबी course के लिए एग्जाम के लिए एलिजिबल हो पाएँगे। वो एग्जाम देने के बाद आपको स्टडी लीव भी 2-3 साल का दिया जा सकता है पीसी के लिए। यहाँ पर ये कंडीशन थी जो मैंने आपको बताई है पे की। अब हम आगे बात करते हैं कि इसमें अगर हम इसके अंदर इसके दौरान Service छोड़ते हैं तो मैंने बताई दिया है आपको 65 लाख का बॉन्ड पे करना पड़ेगा अगर Service आप छोड़ रहे हैं तो इसमें। अब इसमें मेन बात है medical Exam का। medical Exam इसमें काफी बारीकी से होता है। दो, दो दिन तक ये medical Exam होता है। इसमें चेस्ट के एक्सरे वगैरह जो भी टेस्टें हैं आपके काफी सारे टेस्ट करवाए जाते हैं इस medical Exam के दौरान। इसमें इसके बाद में मेल कैंडिडेट के लिए 157 इसमें हाइट्स होनी चाहिए, और इसमें जो 152 हाइट है उसके लिए छूट दी जाती है जो हिल एरिया के नॉर्थ ईस्ट के हैं मेल कैंडिडेट। फीमेल के लिए 152 है और इसमें छूट के साथ में 147 सीएम है। वेट इसमें आपकी हाइट के अनुसार होगा। इसमें मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल के लिए, सभी के लिए लिस्ट दे रखी है कितनी आपकी हाइट है तो कितना वेट होना चाहिए इसमें। इसके बाद में जो विजुअल स्टैंडर्ड है वो भी आपका यहाँ कलर विजन देखा जाता है, यानी कि medical आपका बहुत ही बारीकी से यहाँ किया जाता है। अब मैं आपको प्रीवियस ईयर की कट ऑफ बता देता हूँ यहाँ से, जो स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए, जो स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए सॉर्टेड लिस्ट किए जाते हैं कैंडिडेट, उसके लिए कट ऑफ बता देता हूँ। ये सिर्फ स्क्रीन स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए है, ये सिलेक्शन के लिए नहीं है। इसके बाद में इस कट ऑफ में जो भी स्टूडेंट पहुँचते हैं उनका टॉयलेट टेस्ट लिया जाता है, इंटरव्यू लिया जाता है, उसके अकॉर्डिंग ये मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है। ये तो सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए है, यानी टॉयलेट टेस्ट इन कैंडिडेट्स को दिया जाएगा जो इस रेंज में आते हैं। 2022 की देखें तो 616 बॉयज कैंडिडेट के लिए थी, गर्ल्स के लिए 641 थी। गर्ल्स के लिए इसलिए कट ऑफ ज्यादा जाती, गर्ल्स काफी अप्लाई करते हैं और 30 सीट्स ही अवेलेबल हैं इसमें। 21 की बॉयज के लिए 609, गर्ल्स के लिए 627, 20 में 618 थी बॉयज के लिए, गर्ल्स के लिए 637। अब इस साल रह सकती है 625 बॉयज कैंडिडेट के लिए और गर्ल्स के लिए 645 कट ऑफ रह सकती है। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है इस साल के लिए। अब ये तो सारी बातें हो गई, अब मैंने आपको समझा भी दिया ये टेस्ट होगा, वो होगा, ये होगा, सारा सबको समझा दिया, लेकिन इसमें अभी admission कैसे लेना है। तो जिन कैंडिडेट ने इस बार नीट दिया है, एएफएमसी में आपको कहीं अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। अब आपने नीट का Exam दिया है तो आपको सिर्फ MCC की वेबसाइट पर अप्लाई करना है। आप सबसे पहले MCC की वेबसाइट पर अप्लाई करेंगे और MCC की वेबसाइट पर आपको एएफएमसी का एक चेक बॉक्स मिलेगा वहां इस प्रकार से, वो मैं आपको बता देता हूं। जब आप MCC का registration करेंगे उसके दौरान अप्लाई फॉर का ऑप्शन मिलेगा, यहां पर सबसे ऊपर ऑल इंडिया, उसमें नीचे आर्म्ड फोर्सेज medical college, ये बॉक्स आपके सामने खाली होगा। अगर आप एएफएमसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पर टिक कर दें, अगर नहीं करना चाहते हैं तो ऐसे ही छोड़ दें। जब आप यहां पर टिक करेंगे तो आपका MCC के साथ साथ एएफएमसी के लिए भी registration कंप्लीट हो चुका होगा। न आपको एक्स्ट्रा कोई पेमेंट देने की आवश्यकता है, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। जो security money plus registration fees UR category के लिए 11,000 और SC category, SC ST OBC के लिए 5500 आपको यहाँ डिपॉजिट करना है। उसी में आपका एएफएमसी का registration कंप्लीट हो जाएगा, अलग से कोई आपको पे करने की जरूरत नहीं है। जब आपका यहाँ पर एएफएमसी के लिए registration हो गया तो आप यहाँ MCC की Counselling तो करवाएंगे करवाएंगे, साथ साथ आप एएफएमसी के लिए भी एलिजिबल हो गए। एएफएमसी के लिए जिन जिन कैंडिडेट्स ने टिक किया है इस चेक बॉक्स में, वो लिस्ट एएफएमसी के पास में पहुंच जाती है, वो लिस्ट एएफएमसी के पास पहुंच जाती है। इसमें से एएफएमसी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की एक लिस्ट जारी करेगा, यानी कि वो 1880 मेल कैंडिडेट की और 390 समथिंग फीमेल कैंडिडेट की एक लिस्ट जारी करेगा। उसकी जितनी भी कट ऑफ रेंज में स्टूडेंट आते हैं उनकी कट ऑफ भी वो यहां जारी करेगा, यानी कि वो एक कट ऑफ लिस्ट जारी करेगा एएफएमसी की वेबसाइट पर। जो मैंने अभी कट ऑफ बताई पिछले साल 616 रही थी, तो इस प्रकार से एक कट ऑफ भी जारी करेगा और उस कट ऑफ से ऊपर वाले स्टूडेंट की एक लिस्ट जारी कर देगा स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। ये लिस्ट जारी होती है जब MCC का registration कंप्लीट हो जाता है, उसके 2-4 दिन बाद ही ये लिस्ट जारी हो जाती है। तो आपने अगर एएफएमसी के लिए अप्लाई किया है MCC की वेबसाइट पर, तो आपको फिर एएफएमसी की वेबसाइट पर रेगुलर वॉच करना होगा और ये लिस्ट पब्लिश होते ही अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो इसमें एएफएमसी द्वारा इस स्क्रूटनी टेस्ट के लिए डेट और टाइम जारी किया जाएगा और ये डेट और टाइम जारी करने के बाद आपको उसी डेट और टाइम के अकॉर्डिंग आपको एएफएमसी पुणे पहुंचना है। रेलवे स्टेशन के पास ही पुणे का medical college है, आपको एएफएमसी पुणे पहुंचना है और वहां पर आपको टोलेर टेस्ट यानी स्क्रीनिंग टेस्ट की सारी कार्रवाई करनी है। मैं आपको यहां पर बता दूं कि स्क्रीन टेस्ट के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आपको यहाँ चार पाँच दिन का टाइम लेकर के जाना है। उससे पहले इस लिस्ट में इंस्ट्रक्शंस आ जाएँगे एएफएमसी के, आपको क्या क्या लेके जाना है, कितने दिन तक वहाँ रहना है, तो ये सारा का सारा वहाँ लेके जाना है। अब मैं आपको वहाँ जाने के लिए एक समराइज करवा देता हूँ। सबसे पहले आप एएफएम सॉरी MCC की वेबसाइट पर आप रजिस्टर करेंगे, उसमें एएफएमसी के लिए टिक करेंगे। टिक करने के बाद एक शॉर्ट लिस्ट लिस्ट भेजी जाएगी एएफएमसी द्वारा अपने वेबसाइट पर पब्लिश की जाएगी। उसमें अगर आपका नाम है तो जो एएफएमसी ने डेट और टाइम दे रखा है उसके अकॉर्डिंग आपको एएफएमसी पुणे पहुँचना है महाराष्ट्र में, और वहाँ पर आपको सारे घर से जाते समय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना है। और सुबह आपको जैसे ही आपका शेड्यूल होता है गेट के अंदर आपको इन कर लिया जाएगा। पेरेंट्स को भी साथ में एक एक पेरेंट्स को अलाउ है वहाँ पर, और पेरेंट्स को भी साथ में जाने दिया जाता है। पेरेंट्स को अलग जगह बैठा दिया जाता है और स्टूडेंट को अलग से टेस्ट वगैरह की कार्रवाई की जाती है। जैसे ही आपको गेट के अंदर इन किया जाता है, आपको लाइन में लगा दिया जाता है, वहाँ पर आपको नंबरिंग से टैग दिया जाता है। मेरिट के अकॉर्डिंग जो आपकी मेरिट है नीट की, उसके अकॉर्डिंग एक टैग दिया जाता है। एक दो तीन चार आपके चेस्ट पे लगा दिए जाते हैं। उसके बाद आपका इनिशियली तौर पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। इसके बाद में एक इनिशियली medical होता है, छोटा सा, ज्यादा नहीं होता है उसमें, तो नॉर्मल सी चीजें उसमें चेक कर दी की जाती हैं। और फिर आपका टोलेर टेस्ट लिया जाता है। टोलेर टेस्ट लेने के बाद उसके बाद में आपका जो पीएटी है यानी साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट है वो लिया जाएगा आपका। वो लेने के बाद में आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू लेने के बाद में आपका medical होगा। medical इंटरव्यू से पहले भी हो सकता है, तो ये medical होने के बाद medical दो दिन में तकरीबन कंप्लीट होता है। ये होने के बाद में आपकी पूरी फाइनल लिस्ट तैयार की जाएगी। उसके बाद में अगर आप medical में फिट हैं तो घर आ सकते हैं और फिर उसके बाद जो लिस्ट है वो पब्लिश कर दी जाएगी। अगर आप medical में अनफिट हैं तो बोर्ड को आप अपील भी कर सकते हैं। 24 आवर्स के अंदर आपका फिर से medical होगा। Medical आपका एएफएमसी पुणे में ही होगा। कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं है कि आप बाहर किसी government हॉस्पिटल से या private हॉस्पिटल से medical करवाएँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। Medical आपका एएफएमसी पुणे में ही होगा, medical college में ही होगा। उसके बाद में आपको वहाँ बता दिया जाएगा, अगर आप medical फिट हैं तो आप लिस्ट का वेट करें, अगर आप अनफिट हैं तो उसके बाद में आप MCC की Counselling बाकी राउंड्स की करवाकर उसमें admission लें। अगर आप उसमें सिलेक्टेड हो जाते हैं, ये जो लिस्ट पब्लिश होती है ये near by first round MCC का पब्लिश होने के बाद से ये लिस्ट पब्लिश होती है, तो आप उसमें भी देख सकते हैं कि हमारा एएफएमसी में हो सकता है या नहीं हो सकता है। अगर नहीं हो सकता है तो आप इधर MCC की Counselling भी करवा सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है वो एएफएमसी का है। मैंने सारा का सारा सब कुछ बता दिया है इसमें, क्योंकि एएफएमसी में admission लेने के बाद में स्टूडेंट हमेशा लाइफ में ही फिजिकल फिट रहता है वो, क्योंकि उसको टाइम टू टाइम ड्रिल्स वगैरह करनी पड़ती हैं, पीटी यानी फिजिकल टेस्ट वगैरह देने होते हैं। ये सारे के सारे वहाँ सारा शेड्यूल से होता है। ऐसा नहीं है कि बाकी जो government medical college हैं, private medical college हैं, उसमें सुबह स्टूडेंट जाएगा और उसके बाद में पढ़ने के बाद वापस कहाँ रह रहा है वो, हॉस्टल में उसको कैसा खाना मिल रहा है, ऐसा यहाँ इतना ध्यान नहीं दिया जाता, लेकिन एएफएमसी में ये सारा सब कुछ एक डिसिप्लिन के तहत होता है। आप मेस में खाना खाने जाएँगे तो एक डिसिप्लिन के तौर पर आपको वहाँ बैठाया जाएगा, ड्रिल आपकी होगी और उसके बाद में जो इसमें स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं वो भी आपको समय समय पर वहाँ स्पोर्ट्स वगैरह में भी भाग लेने का मौका मिलेगा यहाँ। तो ये एक डिसिप्लिन्ड medical college है, इसी के अंदर डिसिप्लिन भी है, पैसा भी है और बिल्कुल आप मेंटली स्ट्रेस नहीं होंगे, बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं है। मैं तो सोचता हूं इस medical college में admission होता है तो आपकी लाइफ सेट हो जाती है। तो ये जानकारी थी एएफएमसी के बारे में। अगर आप Counselling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। वैसे हमने पेड Service क्लोज कर दी है, फिर भी जो हमारे पुराने व्यूवर्स हैं उनको हम निराश नहीं करना चाहते, उनको फिर भी उनकी पेड Service के लिए हम यहाँ कंसिडर कर सकते हैं। तो अगर आप ये बुक डाउनलोड करते हैं तो इसमें 4 साल की कट ऑफ दी गई है, चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 की। ये बुक ayush वेटनरी और state quota सभी के लिए, all india quota सभी के लिए अवेलेबल है। ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी, तो इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जो private कॉलेजेज हैं उनके बारे में भी समझाया गया है। वीडियो काफी लंबा हो चुका है, मैं सोचता हूं एएफएमसी के बारे में आप सब कुछ समझ गए होंगे, फिर भी समझ में नहीं आता है वीडियो को आप 2-3 बार सुन सकते हैं। अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में। तो इस प्रकार की जानकारी हम लेके आते रहते हैं, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार के वीडियोज नीट की Counselling रिलेटेड हम लेके आते रहते हैं। बाकी सारे वीडियोज medical रिलेटेड हमारे इस चैनल पर मिलेंगे। मिलेंगे आपसे नई अपडेट के साथ में। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल chopra education और मैं Harsahay chopra आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।